दोस्तों, आज भारत के अंदर ईंधन के लिए सबसे ज़्यादा पेट्रोल और डीजल का प्रयोग किया जाता है, जिसका बयासी से पचासी प्रतिशत हिस्सा हम दुनिया के अलग अलग देशों से आयात करते हैं, जिसके बदले एक मोटी रकम पे की जाती है। लेकिन अब ये तस्वीर बदलने वाली है, क्योंकि अब भारत ने हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने की दिशा में एक बहुत बड़ा स्टेप लिया है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं देश की सबसे बड़ी तेल refinery company Indian Oil Corporation Limited के बारे में। इस कंपनी ने जो डिसीजन लिया है वो भारत की सभी कंपनियों को पीछे छोड़ चुका है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर तीन कंपनियों ने आपस में पार्टनरशिप की है, जिसमें पहली है Indian Oil Corporation Limited, दूसरी है एल एंड टी और तीसरी है रिन्यू पावर। इन तीनों कंपनियों की इस पार्टनरशिप से ए टू जेड जो भी चीज़ें हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करने के लिए यूज़ की जाएंगी, सबकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ही की जाएंगी। स्पेशली बात की जाए तो रिन्यू पावर यहाँ पर स्पेशली हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करने के लिए जो इलेक्ट्रोलाइजर्स होते हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग करेगी। एल एंड टी जो भी बड़े इक्विपमेंट्स यूज़ किए जाएंगे उनकी सप्लाई करेगी और Indian Oil यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन का काम हैंडल करने वाली है। वहीं जानकारी के लिए आपको बता दें कि अभी तक हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने के लिए अंबानी, अडानी और भी कई बड़ी कंपनियों ने बिलियंस ऑफ डॉलर खर्च करने का वादा किया है, लेकिन Indian Oil की ये सबसे बड़ी डील है जो इन सभी कंपनियों को पीछे छोड़ती है। जहां पर होने वाली इस पार्टनरशिप के बाद उत्तरी भारत में Indian Oil की मथुरा और पानीपत रिफाइनरियों में इन हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने का काम को किया जाएगा। वहीं ग्रीन हाइड्रोजन को सबसे क्लीन एनर्जी माना जाता है और इसको इलेक्ट्रिसिटी से प्रोड्यूस किया जाता है, जिसका इस्तेमाल बड़े पैमाने पर स्टील, सीमेंट और तेल रिफाइनरी जैसे बड़े डीकार्बोनाइज प्रोजेक्ट्स के लिए किया जाता है। वहीं दूसरी ओर देखा जाए तो भारत के अंदर पेट्रोल और डीजल की वजह से इतना ज्यादा पॉल्यूशन बढ़ रहा है, जिसको रिड्यूस करना बेहद ही ज्यादा जरूरी है और हाइड्रोजन उसका सबसे बड़ा अल्टरनेटिव ऑप्शन बन चुका है। जहां पर बात करें पिछली दो कंपनियों यानी अडानी और रिलायंस ग्रुप के बारे में, तो कंपनियों ने डिसाइड किया कि वो दो हज़ार तीस तक लगभग पचास लाख टन हाइड्रोजन का उत्पादन करेंगी अपनी अलग अलग फैक्ट्रीज में, जहां दो हज़ार तीस तक भारत के अंदर जो हाइड्रोजन की डिमांड है वो एक पॉइंट दो करोड़ टन तक बढ़ जाएगी। तो अब फाइनली बात करते हैं कि तीनों कंपनियां यानी Indian Oil, रिन्यू और एल एंड टी के द्वारा ये पार्टनरशिप के जरिए कितना हाइड्रोजन प्रोड्यूस किया जाएगा। तो यहाँ पर जो पहला टारगेट है वो दो हज़ार तीस तक सत्तर हजार टन प्रोड्यूस करने के ऊपर काम करेगी, जिसमें लगभग साठ बिलियन यू एस डॉलर का निवेश किया जाएगा और इस प्रोजेक्ट के लिए लगभग पचास गीगावाट इलेक्ट्रोलाइजर्स बनाए जाएंगे। वहीं कुछ रिपोर्ट्स का यह भी कहना है कि भारत के अंदर जो प्रोड्यूस होने वाला हाइड्रोजन है वो दुनिया का सबसे सस्ता ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल रहने वाला है। सो ये भारत के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि भारत में सबसे सस्ते अगर हाइड्रोजन को प्रोड्यूस किया जाएगा तो बहुत बड़ी बड़ी विदेशी कंपनियां भारत में निवेश करेंगी और आने वाले फ्यूचर में Bharat hydrogen fuel exporter hub भी बन सकता है। क्योंकि यू के जैसे देशों की बात की जाए तो उन्होंने टारगेट बना लिया है कि दो हज़ार सत्ताईस तक और दो हज़ार तीस तक उनकी कंट्री में डीजल और पेट्रोल वाले व्हीकल्स को एक परसेंट भी ऑपरेट नहीं किया जाएगा। वहां पर कंप्लीटली इलेक्ट्रिसिटी और हाइड्रोजन फ्यूल का यूज किया जाएगा। आने वाले फ्यूचर में ऐसे और भी देश डिसीजन ले सकते हैं जिसका भारत बड़े पैमाने पर फायदा उठा सकता है हाइड्रोजन को एक्सपोर्ट करके। तो तीनों कंपनियों की हुई इस पार्टनरशिप के बारे में आप लोगों की क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।